Welcome to Network Kings.
तो जब आप स्विचिंग करते हैं तो दो तरह के आपके पोर्ट्स होते हैं, आपका पोर्ट होता है एक्सेस और एक होता है ट्रंक। तो एक्सेस आपने कहाँ पे बनाने पोर्ट्स, जब आप Switch के साथ पीसीज लगाएँगे तो उन पोर्ट्स को हम क्या बनाएँगे, एक्सेस। एक्सेस पोर्ट क्या होते हैं, वो VLAN पार्ट होते हैं सिर्फ एक VLAN के। मतलब वो क्या होते हैं, अगर VLAN वन बनाया मैंने यहाँ पे, सॉरी VLAN हंड्रेड, तो वो VLAN हंड्रेड के पार्ट होंगे। और ये, ये देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पे तीन पीसी बनाए, red VLAN, blue VLAN, green VLAN, और दूसरे Switch पे यानी दूसरे Switch है आपके रेड VLAN, ब्लू VLAN और ग्रीन VLAN. तो बीच में जब Switch से Switch ट्रैफिक पास होगा तो वो ट्रंक VLAN से होगा। ट्रंक एक चीज होती है, वो किसी भी VLAN का मेंबर नहीं होता, वो जो केबल होता है वो एक तरह से it's like a bridge, क्योंकि वो पूरा ट्रैफिक इधर का मल्टीपल VLAN, मतलब वो क्या करेगा, मल्टीपल VLANs का ट्रैफिक कैरी करता है। यानी अगर इधर रेड VLAN है तो दूसरे Switch पे रेड है तो वो पूरा ट्रैफिक रेड VLAN का इधर से जा सकता है, ब्लू का भी जा सकता है, ग्रीन से भी जा सकता है। तो link between two switches mostly trunk होता है। और एक्सेस कहाँ यूज होता है, जब आप पीसीज कनेक्ट करते हो। तो यहाँ पे जब मैं पीसीज कनेक्ट करूँगा, फॉर एग्जांपल अब मैं इस केस में, अब मैं जो प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, दो Switch लूँगा और इसमें मैं दो VLANs बना रहा हूँ, वही सेम ब्राउन VLAN और एक ब्लू VLAN. तो एक पीसी मेरा इधर Switch पे लगेगा और एक पीसी मेरा इधर होगा। तो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे पड़ा है। So this is ground floor का Switch है ये मेरा, और ये मेरा फर्स्ट फ्लोर का Switch है। तो मैंने केबल लगाया ब्राउन, यानी सेल्स का बंदा एक फर्स्ट फ्लोर पे बैठा है, एक ग्राउंड फ्लोर पे बैठा है। तो ऐसे ही ब्लू यानी एक मार्केटिंग का बंदा इधर बैठा है और दूसरा इधर बैठा है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, इधर आपका, इधर ब्राउन VLAN का जो ब्राउन VLAN का पीसी है और दूसरा ब्राउन VLAN का पीसी है, तो वो डिफरेंट Switch पर है। और इधर से ब्लू वाला जो पीसी है वो दूसरे ब्लू पीसी से बात कर सकता है जो दूसरे फ्लोर पर है। तो जो Switch के Switch में बीच में जो कनेक्टिविटी होती है वो होती है ट्रंक। तो ट्रंक क्या करता है आपका, यही मैं बता रहा था, trunk does not belong to any VLAN और कैरी मल्टीपल VLAN इंफॉर्मेशन। तो आप ये ब्लू का भी VLAN ट्रैफिक सेंड करेगा और ब्राउन VLAN का भी करेगा। और ये क्या होता है, लिंक बिटवीन टू स्विचेस। और ट्रंक को हम फ्रेम टैगिंग भी बोलते हैं। ट्रंक का दूसरा नाम क्या है, फ्रेम टैगिंग।
तो फ्रेम टैगिंग क्या होता है, जब भी कोई, जब भी कोई ट्रैफिक यहाँ पीसीस को तो पता नहीं होता वो कौन से VLAN का होता है, तो उन्होंने हमने यहाँ पे कमांड दे रखी है कि ये वाला जो यूज़र है एफ एच जीरो वन वाला पीसी है, ये VLAN 100 का मेंबर है। तो अब आप इस ब्राउन पीसी से जब इधर कम्युनिकेशन करोगे तो जब ट्रैफिक जाएगा यहाँ ये Switch क्या करेगा, उस packet के ऊपर टैग लगा देगा, यानी फ्रेम टैगिंग तभी बोलते हैं कि ये VLAN 100 का फ्रेम है। तो जब ये फ्रेम जाएगा ट्रंक के थ्रू तो ट्रंक वहाँ जाएगा और उसे रीड करेगा, okay this is VLAN 100, तो VLAN 100 का है तो ये VLAN 100 को ट्रैफिक सेंड कर देगा। तो ट्रंक अगर ये नहीं होगा यहाँ पे तो ये टैगिंग समझता ही नहीं है, क्योंकि ट्रंक की सिर्फ टैगिंग समझता है। जब तक आप ट्रंक नहीं बनाओगे वो VLAN की इंफॉर्मेशन जाएगी नहीं उधर। तो VLAN आपके जब आप Trunking के जो दो प्रोटोकॉल होते हैं, एक IASL और एक 802.1Q, अगर आप दो Switch Cisco के यूज़ कर रहे हैं सो you can encapsulation होती है एक तरह से ये Trunking की, तो आप Cisco ISL भी दे सकते हैं, इधर ISL इधर ISL। But अगर इधर एक जूनिपर का, I have given one interview yesterday, तो मुझसे पूछा गया था कि जूनिपर का एक इधर राउटर और इधर कोई डिफरेंट वेंडर है, यानी निक्सस Cisco का ही सीरीज है, तो इधर इधर सीरीज है, तो आप इधर कौन सी इनकैप्सुलेशन देंगे, तो यहाँ पे 802.1Q देखें देंगे क्योंकि ओपन स्टैंडर्ड है। और ये आप ओपन स्टैंडर्ड मतलब दू-, दूसरी कंपनीज के राउटर यानी जूनी सॉरी स्विचेस पे, जूनिपर पे, Cisco पे और डिफरेंट डिफरेंट वेंडर्स अगर आपके हैं तो आपने अगर ट्रंक लिंक बनाना है तो मान लो इस फ्लोर पे आपका अलग जूनिपर का Switch पड़ा है और इधर आपका Cisco का रखा है, तो आपको एट जीरो सेम कॉन्फ़िगरेशन होगा VLAN वगैरह का, इसका थोड़ा सा डिफरेंट मेथड होगा, तो उसका कमांड लाइन देखना पड़ेगा, इधर 802.1Q इधर 801.1Q। तो अभी हम CCNA पढ़ रहे हैं तो इसलिए हम इसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे ज़्यादा, बट ये है कि आप दोनों दे सकते हो। तो 802.1Q मोस्टली यूज होती है और ये 4 बाइट टैग होता है, और ISL जो Cisco प्रोप्राइटरी 30 बाइट्स का टैग है, और ये ओल्ड लेगेसी और बाय डिफॉल्ट आप Cisco के Switch पे भी 802.1Q चलता है। अगर आप मैनुअली ISL चलाना चाहते हैं, इंटर Switch लिंक होता है फुल फॉर्म इसका, इंटर Switch लिंक, तो आप वो भी चला सकते हैं। तो इतना इसका कुछ ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, थ्योरी है। तो मेन Trunking दो तरह का आप इनकैप्सुलेशन ISL और 802.1Q, तो ये ओपन स्टैंडर्ड है, बहुत ज़्यादा मोस्टली यूज होता है 802.1Q। तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, यही प्रैक्टिकल कर रहा हूँ कि दो Switch ले रहा हूँ और उसके साथ अलग-अलग डिपार्टमेंट।
तो हमने क्या किया था, पहले ऐसे था हमारा टोपोलॉजी, तो मैं शुरू से बना रहा हूँ न्यू टोपोलॉजी। तो सबसे पहले आपने दो Switch लिए, सेम वही करेंगे हम, एक ब्राउन पीस, ब्राउन VLAN का पीसी यहाँ पे, एक यहाँ पे, और ब्लू VLAN के लिए। तो यहाँ से आप थोड़ा डिजाइन बना सकते हो। ये ब्राउन VLAN के और ये ब्लू VLAN के। तो ऐसे आप कनेक्ट करोगे Switch, और ये क्रॉस केबल होगी, यहाँ पे दिख रहा है कॉपर क्रॉस ओवर। तो जब आप मैनुअली दे रहे हैं तो क्रॉस ओवर लगेगी क्योंकि सेम डिवाइस है। तो वेट करना, आप वेट कर सकते हो, बट अभी हम क्या कर रहे हैं, सिंपल आईपी एड्रेस दे दो आप। आप सेम Network का भी दे सकते हो, डिफरेंट का भी दे सकते हो, मैंने जैसे कि बताया था। तो वन डॉट वन, तो यहाँ मैं सबनेटिंग कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ सबनेट्स में दो ग्रुप ले लेता हूँ, one ninety two one sixty eight dot one dot one, और दूसरे पीसी को दूंगा one ninety two one sixty eight dot one dot two, और इधर दूंगा one ninety two dot one sixty eight dot one dot one fifty, one, one fifty one दे देते हैं, और उधर one ninety two one sixty dot one dot one fifty two. तो मैं स्लैश ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, तो यानी ये इससे क्या होगा, ये सबनेटिंग हो जाएगी। तो ये ऐसा लगेगा कि ये डिफरेंट डिफरेंट सबनेट है। तो यहाँ पे one, one nine twenty five के लिए क्या आएगा, one ninety one twenty eight आएगा। तो यहाँ से आईपी एड्रेस कॉपी कर लो आप। तो ये वन फिफ्टी वन में आएगा ब्लू वाले, ये वाला पीसी वन डॉट टू में आएगा। तो अगर आप यहाँ से अपने उसको पिंग करते हैं तो वो पिंग हो रहा है, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पे ब्राउन VLAN बना रहा हूँ। सबसे पहले Switch पे जाके सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं सबसे पहले तो उससे भी पहले बता रहा हूँ, इस पोर्ट को हम ट्रंक बनाएंगे ताकि हमें याद रहे।
Interface F A zero three switch port mode trunk. इस पोर्ट को क्या बना दिया मैंने? ट्रंक। कमांड क्या है? एफ ए जीरो थ्री पे गया और Switch पोर्ट मोड ट्रंक। तो दूसरे दूसरे Switch पे भी यही कमांड आएगा, same. Enable configure terminal interface F A zero three switch port mode trunk. तो इधर से भी मैंने ट्रंक दे दिया, इधर से भी ट्रंक दे दिया। तो अब कोई भी VLAN का मेंबर की इंफॉर्मेशन अगर इधर, इधर, इधर पास हो सकती है। अब मैं VLANs बना रहा हूं, तो मैं दो VLAN बना रहा हूं, VLAN hundred name brown, VLAN two hundred name blue. तो इधर भी आपको VLANs बनानी पड़ेंगी। नाम चाहे आप अलग-अलग दे सकते हो, बट आईडी सेम रखना है आपको। तो इधर भी बन गई, इधर भी बन गई। तो आप चेक कर सकते हो शो VLAN ब्रीफ से। शो VLAN ब्रीफ करोगे तो ये ला-, लास्ट में जो आ रहा है ना, ये नहीं आता है, ये फालतू का। ये देखो तो बन गया। अब आपको पोर्ट्स असाइन करने हैं। तो एफ ए जीरो वन किसमें है? ब्राउन में। इस वाले Switch पे देखना है, वो सिर्फ अपने Switch के पोर्ट्स को कॉन्फ़िगर कर सकते हो आप। तो interface F A one switch port access. अब यहां देखिए इस पोर्ट को एक्सेस बनाना है पहले। अगर आप Switch पोर्ट एक्सेस VLAN हंड्रेड दे देंगे तब भी कमांड, पिछले प्रैक्टिकल में हमने ये किया था, मोड नहीं बनाया था, तो मोड आप कर दोगे वो पूरा एक्सेस बन जाएगा। बट उससे भी काम चल जाता है कि अगर आप एक्सेस VLAN हंड्रेड देंगे वो एक्सेस वो, ए, VLAN में असाइन हो जाएगा। बट मो-, मोस्टली रिकमेंड ये है कि Switch पोर्ट मोड एक्सेस भी किया जाए, Switch पोर्ट मोड एक्सेस। तो यहाँ पे आप show, show interface F A zero one switch port, तो आप ये कमांड देखेंगे तो शो Switch पोर्ट, ये कमांड इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, show interfaces F A zero one switch port. तो ये बता रहा है कि जो हमने खुद से बनाया है उस पोर्ट को एक्सेस बनाया है, और जो वो इस टाइम बना हुआ है वो एक्चुअल में पोर्ट क्या है, इस टाइम एक्सेस है।
तो यहाँ पे अपने चेक करना एक्सेस बना हुआ नहीं। तो अभी इधर एफ ए जीरो कौन सा है, port F A zero two. तो ये मेरा ब्राउन VLAN में configure terminal interface F A zero two switch port access VLAN two hundred. इसको देखते हैं। अभी मैंने Switch पोर्ट वो नहीं किया, Switch पोर्ट मोड एक्सेस नहीं किया। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ फर्क क्या होगा। Show interfaces F A zero two switch port, ये देखो अभी ऑपरेशनल मोड मतलब अभी वो एक्सेस, ये बाय डिफॉल्ट अगर आप दो या ना दो वो पोर्ट एक्सेस बन गया। बट एक्सेस क्यों बन गया? क्योंकि हमने पीसी लगाया और VLAN जब आप किसी को असाइन करते हो उस पोर्ट को, वो एक्सेस काम वो एक्सेस की तरह करेगा। बट आपने क्या है, वो बाय डिफॉल्ट सारे Switch के जो पोर्ट्स होते हैं वो डायनेमिक ऑटो होते हैं। यानी डायनेमिक ऑटो यानी अगर उसको लगेगा उसने एक्सेस बनना है तो वो एक्सेस बन जाता है, अगर वो उसे सोचता है वो ट्रंक बनना है तो ट्रंक बन जाता है। अब इस केस में भी अगर आप इधर ट्रंक दे दोगे ना तो इस साइड आपको ट्रंक देने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस साइड डायनेमिक ऑटो होएगा, वो अपने आप देखेगा ओके दूसरे एंड पे मेरा ट्रंक है तो ये अपने आप को ट्रंक बना लेगा। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये कमांड इंपॉर्टेंट है, बट ऐसा नहीं है कि चलेगा नहीं। तो कॉन्फ़िगर टर्मिनल पे जाके interface F S zero two switch port mode access दे दिया। तो अभी जो ये ऑपरेशनल मोड था ना मेरा यहाँ पे, ये, ये एडमिनिस्ट्रेटिव मोड, ये भी मेरा एक्सेस हो जाएगा। देखते हैं, ये देखो एडमिनिस्ट्रेटिव भी मोड मैंने यानी खुद से भी स्टैटिक एक्सेस कर दिया उसको, पर बाय डिफॉल्ट वो सारे पोर्ट्स क्या होते हैं इसके डायनेमिक ऑटो होते हैं। कोई भी पोर्ट ऐसा है जो यूज नहीं हो रहा उसका आपको दिखाता हूं मैं। एफ ए जीरो ट्वेल्व ले लेते हैं यहाँ से। तो एफ ए जीरो ट्वेल्व देखो ये डाउन पड़ा है क्योंकि हमने उसे यूज ही नहीं कर रहे हैं, और वो भी डायनेमिक ऑटो, तो सारे डायनेमिक ऑटो होते हैं। डायनेमिक ऑटो मतलब जो आप बनाओगे अपने आप ही ऑटोमेटिकली बन जाएगा। अगर पीसी लगाओगे तो एक्सेस बन जाएगा, जैसे आप कमांड दोगे Switch पोर्ट एक्सेस VLAN वाली। तो मैंने क्या किया यहाँ कॉन्फ़िगर मैं दोबारा से दिखा देता हूँ। तो कॉन्फ़िगर टर्मिनल में गए थे हम, VLANs बनाए यहाँ पे सबसे पहले हमने। तो शुरू से अभी थोड़ा थोड़ा समझ आया तो मैं दोबारा बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने VLAN बनाए, VLAN हंड्रेड, फिर VLAN टू हंड्रेड। अब क्या करना है, हमने पोर्ट्स को, इस पोर्ट को एफ ए जीरो वन को हमने VLAN हंड्रेड में डालना है। VLAN हंड्रेड में क्यों डालना है हमने, क्योंकि आप देख सकते हैं do show VLAN करके कि जो ये है मेरा ब्राउन VLAN है, यानी मुझे ब्राउन VLAN में डालना है पीसी, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इंटरफेस पे जाऊंगा एफ ए जीरो वन और यहाँ बोलना पड़ेगा Switch पोर्ट मोड, आप हमेशा ये देना, पर मैं रिकमेंड कर रहा हूँ Switch पोर्ट मोड एक्सेस, और उसके बाद Switch पोर्ट एक्सेस करे कौन सी VLAN को, ये वाला जो पोर्ट है मेरा Switch port F F A zero one, ये वाला पोर्ट Switch पोर्ट एक्सेस करे VLAN नंबर हंड्रेड को। तो ऐसे interface F A zero two, ये Switch पोर्ट मोड एक्सेस, और ये वाला किस VLAN को एक्सेस करे, Switch port access VLAN two hundred, क्योंकि ये ब्लू VLAN है। एफ ए जीरो टू किसमें है मेरा ब्लू VLAN के अंदर, तो VLAN टू हंड्रेड। तो ऐसे आप कमांड आपने दे दी, और इस एफ ए जीरो थ्री को आपने क्या बना दिया, interface F A zero three switch port mode trunk. तो ट्रंक वो पहले से ही बना हुआ है। तो अब इस Switch पे भी वही करना है, एफ ए जीरो वन किसमें है, ब्राउन में, तो इस Switch पे गए, interface F A zero one configure terminal, interface F A zero one switch port mode access, पहले इस पोर्ट को एक्सेस बनाएंगे, Switch पोर्ट एक्सेस करे VLAN हंड्रेड को, यानी ये वाला पोर्ट मैं असाइन कर रहा हूँ VLAN हंड्रेड को। इंटरफेस, अब दूसरा इंटरफेस कौन सा मुझे याद नहीं, F A zero two, interface F A zero two पे गए, switch port mode access, switch port ये वाला एक्सेस करे कौन सी VLAN को, टू हंड्रेड को। तो आप यहां से चेक कर सकते हैं शो VLAN ब्रीफ, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है F A zero zero one brown में और इधर वाला ब्लू VLAN में। तो आप डिफरेंट डिफरेंट फ्लोर्स पे अगर ये Switch रखा है, और अब क्या कर रहे हैं, यहां से आपने कॉन्फ़िगर कर चुके हैं, आप यहां से पिंग करके देख सकते हो कि मेरे VLAN का मेंबर पिंग हो रहा है वन डॉट टू पिंग हो रहा है। आप ये कहोगे कि VLANs के बिना भी पिंग कर रहे थे, बट आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डालना है उनको। कोई भी अपना आईपी एड्रेस चेंज करेगा और वो ये देखिए अभी क्या होएगा, वन डॉट टू है, जैसे फॉर एग्जांपल वन डॉट टू का पिंग कर रहा है, अभी इधर one ninety two, one sixty eight, one dot fifty one है। अगर कोई यहाँ वन डॉट थ्री कर लेगा ना अपना पीसी, तो वो उसी VLAN, वो वन डॉट थ्री भी उसे पिंग नहीं कर पाएगा। अगर वो सेम सबनेट में भी हो जाएगा ना तो भी कोई पिंग नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो डिफरेंट VLAN में है, ये वाला पोर्ट ही डिफरेंट में है।
तो ये इसलिए मैं बता रहा था आपको। शुरू में आप सोच रहे होंगे कि जब हमने प्रैक्टिकल किया तो आप आईपी एड्रेस सेम सबनेट में रख के या डिफरेंट सबनेट में रख के उनसे बात कर सकते हैं, बट VLAN का आप चाहे आईपी एड्रेस चेंज कर दो, वो ब्राउन वाले ब्राउन से बात तभी कर सकते हैं जब आपने VLANs बना रखे हैं। तो this is all about VLANs, virtual LAN. तो इस पे पूरे डिफरेंट दो Networks इंप्लीमेंट हो रखे हैं, ब्राउन और ब्लू। तो ब्राउन वाले आप जितने मर्जी पीसी ऐड करते रहो। इन फ्यूचर अगर आपको कोई एक और, जैसे फॉर एग्जांपल एक सर्वर आया ये, तो इसको आपने ब्राउन VLAN में डालना है। तो इसको क्या करेंगे हम, इसको कलर दे देते थोड़ा सा ताकि ये ब्राउन VLAN लगे। एक सर्कल पर क्लिक किया, फिल कलर, और यहाँ से ब्राउन कलर लिया, इसका थोड़ा लाइट, और यहाँ से ये रहा ब्राउन सर्वर। तो इस ये कौन से पोर्ट है, एफ ए जीरो फोर, तो एफ ए जीरो फोर में ब्राउन डालना है। तो इंटरफेस सीधा गए, नया डिवाइस लगाया, interface F A zero four, switch port mode access, और Switch पोर्ट एक्सेस करे VLAN हंड्रेड को, ब्राउन वाली हंड्रेड थी, बस that's it. Switch पे कॉन्फ़िगर किया, और यहाँ आप अपना आईपी एड्रेस कुछ भी दे सकते हो, one ninety two one sixty eight dot one dot one fifty five, और यहाँ पे वन ट्वेंटी एट। तो वन फिफ्टी फाइव वाले को पिंग कर सकते हैं, देखते हैं जब तक ये ग्रीन हो जाए। ये वाले पिंग नहीं कर पाएँगे, सॉरी ये ब्राउन VLAN तो इसका सबनेट वन डॉट स्लैश ये है, यहाँ वन डॉट टेन कर लो, ये वन डॉट टेन मतलब ब्राउन VLAN का सबनेट्स ये थे वन डॉट वन से लेके वन डॉट ट्वेंटी सेवन तक, वन डॉट टेन, तो ये पिंग कर रहा है ब्राउन VLAN को। आप यहाँ से चेक भी कर सकते हो जब आपका फ्रेम जाएगा कौन सी VLAN का जाएगा समथिंग। तो packet बना, कैप्चर हुआ, ऐसे गया। तो ये यहाँ तो सिंपल है, इधर पिंग करेंगे ना, इधर आपको कुछ नया दिखेगा, देखते हैं। यहाँ से जब मैं इधर से इधर वाली ब्राउन VLAN को करोगे, ये देखो ये जो packet गया इसको रीड करते, ये वाला I think, ये देखो eight zero two dot one Q, जो ट्रंक होता है, मैंने क्या बताया था आपका trunk eight zero two dot one Q और फिर भी उसका होता है। तो यहाँ पे दिखा रहा है ईथरनेट और ये आई सी एम पी है और ऐसे फ्रेम जा रहा है। तो इस फ्रेम के अंदर आपके क्या होंगे, जो VLAN का नंबर भी होता है इसी के अंदर, फ्रेम के अंदर।
तो आप पूरा ऐसे चेक कर सकते हैं। अब आपने लॉजिकल बना लिया, अगर आप देखते हैं कि रियल टाइम करना है तो लॉजिकल से यहाँ फिजिकल पे जाओगे और यहाँ कॉर्पोरेट ऑफिस इस पे क्लिक करोगे तो ये देखो यहाँ पे आपके क्या रखा होंगे, Switch, ये सर्वर रखा है यहाँ पे, दूसरे फ्लोर इधर वाले इस पे होगा, सॉरी ये रहे Switch. तो आप इसे मूव कर सकते हैं दूसरे फ्लोर पे। तो फॉर एग्जांपल डिजाइन भी अगर आपको करना है तो ये मेरा ग्राउंड फ्लोर है फॉर एग्जांपल, तो ऐसे बना सकते हैं, ये मेरा ग्राउंड है, ग्राउंड। तो इस वाले Switch को इधर मूव करना है, अगर क्या करना पड़ेगा, Switch पे गए, यहाँ पे मूव ऑब्जेक्ट किया तो ये वाला Switch कॉर्पोरेट ऑफिस के अंदर मूव टू ग्राउंड क्लोज ऐसे, तो ये उधर चला जाएगा ग्राउंड वाले। तो इसके बाद सर्वर यहाँ पे आ गया। तो ऐसे आप डिज़ाइन भी कर सकते हो पूरा Network रैक कि इधर ग्राउंड है इधर ये है। सो इस पे पूरा टाइम लो, इसके यहाँ हेल्प में जाके ट्यूटोरियल्स होते हैं तो वो आप रीड कर सकते हैं कि क्या क्या होता है packet tracer में। बट ये बाद में करना है जब आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो, इस पे टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करना है। तो क्रिएटिंग ए Network टोपोलॉजी, ये सारे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, इनेबलिंग मल्टी यूज़र समथिंग, तो सारे प्रैक्टिकल्स हैं। So thank you for watching.